नमस्कार एक पर फिर से हाजर हूं बिज्नस के इस वीडियो को ले कर और ये वीडियो आपके लिए बहुत ऐह्म है क्यूंगी इस वीडियो की सरी एक ऐसे बिज्नस के बारे में बताएंगे जो आज के दौर में बहुत जादा important है, globalization के दोर में बहुत जादा important है कौन सा है वे business वो आपको चल बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको subscribe करना है हमारा चैनल वीडियो अन तक देखेगा, पसंद आए तो like कीजेगा और हाँ, comment box में लिकर ज़रूर बताएगा कि आप किस तरह के वीडियो और देखना पसंद करेंगे तो चलिए, शिरुवात करते हैं आज के इस वीडियो की तो आज हम जिस business की बात करने जा रहे हैं वो है import और export का business और import export को अगर मैं सर्व शब्दों में बताऊं तो हम सब जानते हैं आयात निर्यात का business यानि कि एक देश से दूसरे देश का business आज के दुरिया में जहां सब कुछ तेजी से एक दूसरे से जुड़ता जा रहा है अंतराश्य खरीत फरोग्त करना बेहद आसान हो गया है खान पान की चीज़ों या तकनीक जैसी चीज़ें तो हमेशा सही अंतराश्य वेपार में एहम रही है प्रन्तु अब दुनिया की हर छोटी से चोटी चीज़ सभी लोगों के लिए उपलब्ध है चाहे बड़ी कंपनियों हो या फिर अपनी computer screen के पीछे बैठा एक आदमी हर कोई अब वेश्वी वेपार से किसी ना किसी रूप से जुड़ गया है Export-Import Companies, Customers तक सामान पहुँचाने के लिए नित नए तरीके निकाल रही है इससे अब ग्रहकों के इंतजार का समय भी कम हुआ है आजकर लोगों के पास बिजनस के धेरों आइडियास है पर सफलता की गैरेंटी किसी के पास नहीं Export-Import एक ऐसा बिजनस है जिसमें आपकी डिगरी, बैकग्राउंड आधी का कोई लेना देना नहीं है कोई भी इसमें अपना करियर बनाने की सोच सकता है इस बिजनस को लेकर एक बहुत बड़ा मित ये है कि शायद इस बिजनस को लेकर एक बहुत बड़ी पूजी किया विशकता होती है लेकिन नहीं, ऐसा हर तरह के बिजनस में जरूरी नहीं है इस बिजनस की सबसे अच्छी बात ही है कि इसमें सफल होने के लिए आपको बड़े-बड़े offices, building या factory आदी में कोई मतलब नहीं है। इस business में बस आपका product बोलता है। जितना अच्छा माल उतना जादा profit। आप अपने business का विस्ताष सिर्फ अपने उत्पात की quality पर ही कर सकते हैं। साथ ही आपके अंतराष्ट्य बाजारों और business की समझ आपके context आदी कुछ ऐसे महतवपून बिंदू हैं जो आपकी success को निर्धारित करते हैं। इंपोर्ट-ेक्सपोर्ट business में लाब कमाने के मौके काफी जादा हैं। जितना भी पैसा आप commission के रूप में कमाते हैं, उसका अधिकतर हिस्सा आपके पास ही रहता है क्योंकि इस business की overhead cost काफी कम है। overhead cost 4 cost होती है, जो business को सुचारू रूप से चलाने में सहायक होती है, जैसे कि showroom का किराया, office की बिजली का बिल आदी। सरकार की निरंतर कोशिश रहती है कि export-import business को भड़ावा दिया जाए, हालांकि गैर कानूनी गतवीदियों के डर से इससे जूड़ी प्रक्रियाय जटिल रखी गई है, काफी सारे documentation की भी आवशकता होती है, यही सब इस business को थोड़ा साथ जटिल बनाता है। 21 सदी में import-export का business फायदे का सौधा है, अंतराश्टी बाजार में आपको profit कमाने के अफसर बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहां हर उत्पात पर profit margin घरेलू market के मुकाबले अधिक है, हालांकि अंतराश्टी बाजार में कदम रखने से पहले आपको अपने product और अपने market की पूर सौटियों पर खरा उतरने में किसी तरह का यायात निर्यात का business जो है, वो फेल हो जाता है, तो भारी नुकसान उठाना कर सकता है। और अंतराश्टी सर पर काफी मात्रा में वेफसाय चल रहा होता है, गलतिया होने के अफसर भी उतने बढ़ जाते हैं। उद्यमी अपना सामान अंतराश्टी बाजार में बेचने में असफल रहते हैं। इंटरनाशनल market में तेजी से बदलाव आते रहते हैं, ऐसे में इन बदलावों का नेगेटिव असर आपके business पर पढ़ सकता है और business को हानी पहुन सकती है। देशों की मुद्रा विनिमय दर यानी currency exchange rate भी घरती बढ़ती रहती है। ऐसे में अगर किसी देश की मुद्रा गिरती है, तो आपका profit भी उसी अनुसार गिर सकता है। एक सीमा से दूसरी सीमा तक जाने में सामान काफी सारे पढ़ावों से होकर गुजरता है। यदि आप पानी के जहाजों के माध्यम से export इंपोर्ट कर रहे हैं, तो damage का खत्रा बढ़ जाता है। आपके सामान को नुकसान पहुचा कर आपका भारी नुकसान हो सकता है। एक राहत का संदेश होना चाहिए, कि आप कोई ऐसी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, जिसमें हार की संभावना अधिक हो। अपनी राह पर भरोसे के साथ निकले, यही सोच और कॉंसेप्ट के साथ शुरू करें, लाब के अफसर आपके लिए इंतजार कर रहे हैं। तो देखा आपनी globalization के इस दौर में कितना जरूरी है हर बिजनस को लेकर एक राय बनाना, हर बिजनस को लेकर कुछ ना कुछ टिप्स को समझना। और इसलिए हम लगातार आपके पास नएने वीडियो के साथ हा रहे हैं और हम हमेशा comment box में जरूर देखते हैं कि किस तरह के बिजनस को लेकर ज़्यादा दिल्चस्पी है, ज़्यादा रूची है, तो आप भी इस वीडियो के comment box में जरूर लिखेगा कि आपको अगला वी वीडियो और आप देखना चाहेंगे बिजनस को लेकर, ओके क्रेडिट, बिजनस ओके है,